आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि एकाग्र का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले एकाग्र का अर्थ समझते हैं। एकाग्र का अर्थ होता है एकाग्रचित्त या ध्यान केंद्रित, यानी कि जब आप किसी चीज़ पर ध्यान केंद्रित करते हैं या एक ही चीज़ पर अपना मन टिका लेते हैं, यानी कि आप अपना मन एक ही चीज़ पर जब केंद्रित कर लेते हैं तो उसको एकाग्र होना कहते हैं। तो एकाग्र का विपरीतार्थक यानी कि विलोम शब्द होगा चंचल, यानी कि जैसे हम कहते हैं ना कि उसका मन एकाग्र है या उसका मन चंचल है, और चंचल का अर्थ होता है अस्थिर होना या हलचल होना। तो आइए अब हम एकाग्र और चंचल को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसा कि आप कह सकते हैं कि ध्यान और योग से मन को एकाग्र किया जा सकता है, या फिर आप कह सकते हैं कि परीक्षा में अच्छे अंक पाने के लिए एकाग्रता आवश्यक है, या फिर आप कह सकते हैं कि उसका चंचल स्वभाव सबको पसंद आता है, या फिर आप कह सकते हैं कि चंचल मन को ध्यान से शांत किया जा सकता है।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।